करते हैं आपकी worksheet नंबर एट, ये आपकी एसएसटी की worksheet आई है class एट की। इसी के साथ आप देख सकते हैं नीचे आपकी ये इंग्लिश सब्जेक्ट की भी worksheet आई है, तो मैं इसको दोनों को साथ में बनाऊंगी, आप लोग ले लेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं इसको पढ़ना, देखते हैं आज इसमें हमें क्या करना है। तो पहले आप लोग इसे अच्छे से लेबल कर लेंगे, worksheet नंबर डाल देंगे, ठीक है, सब्जेक्ट डाल देंगे। आज आपकी सिविक्स की worksheet है, यानी कि आपकी राजनीतिक विज्ञान वाली, और एट्थ क्लास, अपना नाम, अपनी टीचर का नेम और डेट आप लोग लिख लेंगे। आज हमें क्या लिख पढ़ना है, the process of making constitution and the main feature of the constitution, यानी किस तरह से कॉन्स्टिट्यूशन को लिखा जाता है या बनाया जाता है और उसका मेन फंक्शन क्या है, इस बारे में आज हम लोग पढ़ेंगे। तो पहले हम जान लेते हैं प्रोसीजर क्या है उसका। तो प्रोसीजर ये है, the idea of constitution formulation started coming in the nationalist during the independence struggle, यानी हमारे देश में संविधान होना चाहिए, इसके अंदर कॉन्स्टिट्यूशन होना चाहिए, ये उसी वक्त दिमाग में आ गया था जब अभी तक हम आज़ादी के लिए स्ट्रगल कर रहे थे, ठीक है। What should be the form of independent India, ठीक है, किस तरह से हम अपने इंडिपेंडेंट इंडिया को बना सकते हैं। In independent India every citizen will have equal opportunity and all we have equal right to share in the government. यानी इन्होंने कहा कि आज हम जब अपना स्वतंत्र भारत चाह रहे हैं, इंडिपेंडेंट इंडिया चाह रहे हैं, तो हमें उसके लिए सबको बराबर रखना पड़ेगा, जिसके लिए हमें संविधान का निर्माण करना अति आवश्यक है, ठीक है। बट फॉर our country, लेकिन अगर हम अपनी कंट्री की बात करें, विद सो मैनी डाइवर्सिटी, यानी हमारी जो कंट्री है उसमें बहुत ज़्यादा जाति और धर्म के अलग-अलग कम्युनिटी के लोग रहते हैं। This was done not be one person but by a group of around 300 peoples, ठीक है। यानी अब ये बोलते हैं तो इतनी बड़ी डायनेसिटी है हमारी उसकी, तो उसको लेके किसी एक आदमी का काम नहीं था इसको करने का, तो इसके लिए कितने लगभग 300 लोगों ने कर मिलके इसका काम किया। Who's become member of the constitution assembly in 1946, ठीक है। ये कब की असेंबली है, कॉन्स्टिट्यूट असेंबली 1946 की। Who meeting period for the next three year to write Indian constitution, और ये मीटिंग जो है वो अगले 3 साल तक चलती रही, किसकी, कॉन्स्टिट्यूशन को लिखने की, यानी संविधान को लिखने की। Constitute assembly meeting continued for next 3 year, ये अगले 3 साल तक की ऐसे ही चलती रही। When the constitution of India was formed, और उसी के बाद जब इंडिया का संविधान बन गया, the drafting committee of the constituent assembly was headed by doctor Bhimrao Ambedkar, ठीक है।
तो अब ये बोलते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन जो असेंबली थी, यानी जो हमारे संविधान सभा थी, उसके हेडशिप जो थे, अध्यक्ष थे, कौन थे? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी थे। अब क्या लिखा है यहाँ पे? These member of the constitute assembly had a huge task before them और इसके बाद उन्होंने एक बहुत बड़ा टास्क को अंजाम दिया, यानी कि संविधान को बनाकर हमारे सामने पेश कर दिया। ठीक है? The country was made up of several different community who speak who spoke different language जो हमारा जो कंट्री है, वो एक ऐसी कंट्री है जिसमें बहुत सारे कम्युनिटी के बहुत सारे अलग अलग लोग रहते हैं, जो कि अलग लैंग्वेज बोलते हैं बिलोंग डिफरेंट रिलीजन्स ठीक है अलग अलग मज़हबों से बिलोंग करते हैं अलग अलग मज़हबों को मानते हैं, ठीक है एंड हैड डेंसिटी कल्चर और उनका जो कल्चर है, उनका जो संस्कृति है, वो भी हम सबकी आपस में अलग है। Also when the constitution was begin writing India was India was going through considerable turmoils यानी अब क्या हुआ, जब वो इसे लिखने बैठी ना कि सबको एक समान समझा जाए, सबको बराबर के अधिकार दिए जाए, और आप इससे पहले पढ़ चुके हैं कि किस तरह से हमारे देश में इतना भेदभाव हुआ करता था। अगर आपने सिक्स सेवन पढ़ा है तो बहुत अच्छी बात है, और अगर आप लोग ध्यान से नहीं पढ़ पाए तो आज की जो सिक्स और सेवन्थ की worksheet आई है, आप उसको देखें, आपको और अच्छे से ये बातें समझ में आ जाएंगी। ठीक है, इसीलिए जो संविधान सभा के मेंबर्स थे उन सबको क्या था, बहुत बड़ी चुनौती का सामना करना पड़ा। All of these issues played on the mind of the members of the Constituent Assembly as they draft Constitution. यानी जब वो कॉन्स्टिट्यूशन को लिख रहे थे उनके दिमाग में सबसे बड़ी समस्या खलबली यही मची हुई थी कि हम किस तरह से इक्वल कॉन्स्टिट्यूशन लिख सकते हैं। They rose to the occasion and given uh, given this country a awareness document that reflects as a respect of maintaining diversity well represent national unity. ठीक है, और इतनी कश्मकश, इतनी मेहनत और इतनी जद्दोजहद के बाद उन्होंने क्या करा, इतने परिश्रम के बाद उन्होंने एक अच्छा सा संविधान हमें लिख के दिया जिसमें हर मज़हब, हर तबके, हर समाज के लोगों के लिए, हर जाति को मानने वाले लोगों के लिए एक अच्छा सा संविधान निर्माण किया गया था जिसमें हर किसी को बराबर का अधिकार प्राप्त था। अब चलिए देखते हैं मेन फीचर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, यानी कॉन्स्टिट्यूशन के मेन फीचर क्या होते हैं। तो क्या लिखा, federalism. It mean different type of government as different level to governor of the country. जैसे देखिए, in our country government government work at three levels. ठीक है, हमारी कंट्री में जो गवर्नमेंट है वो तीन लेवल पे काम करती है। First at the central level जिसे सेंट्रल गवर्नमेंट कहते हैं, second at the state level जिसे स्टेट गवर्नमेंट कहते हैं, and third at a local safe self government level, यानी कि जैसे आपकी ग्राम पंचायत है ना, या मल्टी जो म्यूनसिपलिटी कॉरपोरेशन एडमिनिस्ट्रेशन है, यानी एमसीडी जिसे हम कहते हैं, ठीक है, इस लेवल पे जो ये, अब क्योंकि दिल्ली का है तो उसे डी कहते हैं, ठीक है, अगर एमसी यूपी कहते हैं, क्यों? क्योंकि वो यूपी का, उत्तर प्रदेश का, इस तरह से अलग अलग हो जाता है। अब यहाँ लिखा है the reason The reason for this is the large large country like India all state can have autonomous right to take decision on certain issues. यानी कि हमारे देश क्योंकि बहुत विविधता वाला है, बहुत सारे लोग हैं, तो इसीलिए हर कंट्री को कुछ राइट्स हैं कि आप वो अपने निर्णय खुद ले सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा बाकियों के लिए उन्हें सेंट्रल गवर्नमेंट से पूछना ही पड़ता है, ठीक है। These are some listed in the constitution of clarity of this issues, ठीक है, जो कि आपको कॉन्स्टिट्यूशन में दिया गया है। अब आपकी पहली एक्टिविटी जो आपको करनी है, लिखा write the name of your nearby bank, school, dispensaries, hospitals, police station, MP, MLA, cooperative of the area and find out under the which level of government they work it, ठीक है। अब क्या लिखा है इन्होंने, इन्होंने कहा कि आपके आसपास जो school, dispensaries, hospital, police station, ये सब चीज़ें हैं, तो आपको ये पता लगाना है कि ये कौन चीज़ किसके अंडर में आती है, ठीक है। तो अब आप देखिए, पहले हम लोग ये जान लेते हैं कि हमारे एरिया में एमपी और एमएलए कौन है, ठीक। अब क्या होता है, जो ये आपके स्कूल्स वगैरह होते हैं ना, ये जर्नली किसके अंडर में आते हैं, ये आपके आते हैं एमएलए के अंडर में, ठीक है। और बड़ी-बड़ी चीज़ें जो होती है जैसे पुलिस स्टेशन, ये सारी चीज़ें आपके एमपी के अंदर में आती हैं, ठीक। लेकिन क्या होता है, अब पुलिस स्टेशन अगर आप दिल्ली की बात करें तो दिल्ली के जो पुलिस स्टेशन है वो तो सारे सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर में ही आते हैं, ठीक। तो चलिए अब हम एक काम करते हैं, पहले लिस्ट देख लेते हैं, एमपी और एमएलएज की लिस्ट देख लेते हैं, फिर देखते हैं कि क्या करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन फिर पढ़ेंगे। देखिए ये आपके मेंबर ऑफ पार्लियामेंट की लिस्ट है। अगर आपको याद हो तो हमने पहले भी एक वीडियो में इनको बनाया है, इनके बारे में पढ़ा है। चलिए फिर से हम लोग एक बार पढ़ लेते हैं। देखिए ये आपके सेवन एम पीज़ हैं दिल्ली के, तो मैंने सातों लिख दिए हैं, Chandni Chowk, north east, east, new Delhi, ठीक है, नॉर्थ वेस्ट और west Delhi and south Delhi. तो मैंने सबके लिख दिए हैं, आप लोग इनको लिख लेंगे। जिस एरिया में आप रहते हैं आप सिर्फ उनका ही लिखेंगे, ठीक है, हर एरिया का आपको लिखने की ज़रूरत नहीं है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं अब हम लोग। देखिए ये आपके एमएलए की जो लिस्ट है ये मैंने डायरेक्ट आपको दिखा रही हूँ। तो देखिए यहाँ पे जो है टोटल सत्तर सीटें हैं दिल्ली में, ठीक। अब आप कहाँ रहने वाले हैं आप अपना देख लेंगे। अब जैसे आदर्श नगर में है तो पवन कुमार शर्मा है, तो अब आप कहाँ के, जहाँ के आप हो आप वहाँ देख लेंगे। जैसे अंबेडकर नगर में है अजय दत्त, ठीक। इसी तरह से ये देखिए आप देख सकते हैं बाबरपुर में गोपाल राय हैं, हम्म, बदरपुर में कौन है, नारायण दत्त शर्मा। इसी तरह से देखिए बादली, सब जगह के देखिए ये मैं आपको दिखा रही हूँ, सब जगह के ये अलग अलग है। देखिए जैसे आप देख सकते हैं ना, तो इस तरह से आप लोग लिख लेंगे जो भी आपका लगता है जहां आप रहते हैं जिस एरिया में, आप अपने एरिया का लिख लेंगे, ठीक है। ये देखिए अब जैसे गोकलपुरी का आप देखें, गोकलपुर का क्या लिखा, फतेह सिंह, है ना। इसी तरह से मैं आपको दिखा रही हूँ, आप लोग वीडियो को पाउज कर लेंगे, जहाँ पे भी आपका आएगा आप उसको लिख लेंगे, क्योंकि देखिए ये सेवेंटी है। अब मैं सत्तर के बाद सत्तर बताऊंगी ना आपको तो बहुत ज़्यादा टाइम लगने वाला है।
तो आप लोग देख लेंगे जिस एरिया में भी आप रहते हैं वहाँ की आप उनको लिख लेंगे। अब जैसे देखिए यहाँ पे लिखा है ना न्यू दिल्ली के कौन है, अरविंद केजरीवाल जी हैं, ठीक है। तो अगर आप न्यू दिल्ली में रहते हैं तो आप अरविंद केजरीवाल जी का नाम लिख लेंगे, ठीक। तो इस तरह से यहाँ आप देखिए सब जगह के मैंने रोहिणी, रिठाला है ना, सदर बाज़ार, सब जगह के सीलमपुर, सीमापुरी, शाहदरा सबके लगा है इसमें। ये देखिए ये टोटल आपके यहाँ होगा सत्तर, ठीक है। तो ये सत्तर के सत्तर है। साथ में इस तरफ आप देख सकते हैं यहाँ पे पार्टीज़ के नाम भी है कि कौन सा जो वो है कैंडिडेट वो किस पार्टी से है ये भी आपको पता है, ठीक है। तो आप इस तरह से चाहें तो लिख सकते हैं, जो भी आपका हो आप उसको लिख लेंगे। चलिए तो आगे पढ़ते हैं अब हम लोग। फर्स्ट क्वेश्चन है, what are the challenge faced by constitution assembly at the time of framing constitution. यानी जब कॉन्स्टिट्यूशन की असेंबली कॉन्स्टिट्यूशन को लिख रही थी, उसको बना रही थी, तो उनके सामने कौन-कौन सी चैलेंज आ रहे थे। चलिए इसका आंसर देखते हैं। यहाँ उनके सामने जो सबसे मेन प्रॉब्लम आ रही थी वो यही आ रही थी कि हमारी जो कंट्री है वो डिफरेंट कम्युनिटी और डिफरेंट लैंग्वेज बोलने वाले लोगों से बिलोंग करती है, अलग-अलग मज़हब के लोगों से बिलोंग करती है, ठीक है। तो उनको इसी चीज़ की सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम को फेस करना पड़ रहा था कि वो किस तरह से इसको सॉल्व कर सकते हैं। अब आपका अगला क्वेश्चन जो लिखा है, यहाँ लिखा what do you understand by federalism. Federalism का मतलब क्या होता है, इससे आप क्या समझते हैं, चलिए देखते हैं इसका आंसर। इसका आंसर यहाँ से लिख लेंगे कि फेडरलिज्म का मतलब होता है कि different type of government at the different level to governor the country, यानी कि अलग-अलग लेवल पे गवर्नमेंट को चलाना, यानी अलग-अलग लेवल की अलग-अलग गवर्नमेंट होगी उसको चलाना, ये जो है ये आपका फेडरलिज्म कहलाता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्ड, ये लिखा how many levels of governance are there in our country, right. हमारी कंट्री में कितने लेवल की गवर्नेंस है, यानी कि कितने लेवल पे गवर्नमेंट काम कर रही है, लिखिए। चलिए इसका आंसर देखते हैं हम लोग। इसका आंसर यहाँ से लिख लेंगे कि in our country government works at three levels. तो कितने लेवल पे काम करती है हमारे देश में गवर्नमेंट, तीन लेवल पे। First at the central level is called central government, ठीक है। Second at the state level is called state government and third at local self government level, यानी कि ग्राम पंचायत या पंचायत राज सिस्टम या मल्टीपल कॉपरेशन एडमिनिस्ट्रेशन, यानी कि जो आपके एमसीडी वगैरह होते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग इसे कर लेंगे। चलिए आगे पढ़ते हैं। अब यहाँ लिखा है why is the federal system of governance important for our country, यानी कि जो ये संघवाद है, फेडरल सिस्टम है, ये हमारे देश में क्यों ज़रूरी है। चलिए इसका आंसर देखते हैं। ये इसलिए ज़रूरी है क्योंकि जो हमारा देश है ना, विविधता वाला देश है, इस पर बहुत सारे लोग रहते हैं, ठीक। तो अब बहुत बड़े लेवल पे, इसलिए यहाँ पे संघवाद की ज़रूरत है कि छोटे-छोटे लेवल पे कामों को निपटाया जा सके, हर काम के लिए हमें बड़े लेवल पे ना जाना पड़े, ठीक। तो यही चीज़ हमने लिखी, this is that in a large country like India, यानी ये हमारा जो इंडिया है ये बहुत large country, all state can have autonomous right to like take decision on certain issues, ठीक है।
इसीलिए इसकी ज़रूरत है ताकि जो इश्यूज़ हो छोटे मोटे वो अपने गवर्नमेंट, जो आपकी स्टेट गवर्नमेंट है या आपकी जो लोकल गवर्नमेंट है वो खुद उनको सॉल्व कर ले, और अगर नहीं होते हैं तो वो नेक्स्ट स्टेप ले। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम शुरू करते हैं इंग्लिश की worksheet. ये भी आपकी worksheet नंबर 8 है, तो हम इसे बना रहे हैं। पहले आप लोग इसे लेबल कर लेंगे, इंग्लिश डाल देंगे, अपना क्लास, अपना नाम, अपने टीचर का नाम और डेट आप लोग लिख लेंगे। आज हम क्या पढ़ रहे हैं, सुनामी वाला ये जो चैप्टर है उसे आगे कंटिन्यू कर रहे हैं। In worksheet 7 you read about the behaviour of animals, dog, birds, elephant and flamingos. Animal can do amazing thing. यानी कि आप ये बोल रहे हैं कि आपने worksheet नंबर 7 में डॉग्स, बर्ड्स और एलिफेंट्स और फ्लैमिंगोज के बारे में पढ़ा था। तो आप ये जानते हैं कि जो एनिमल्स हैं, देखिए वहाँ पे जो बात हो रही थी वहाँ पे आपके डिज़ास्टर्स की बात हुई है, ठीक है। यहाँ पे आपके डिज़ास्टर की बात नहीं हुई है। यहाँ इन्होंने ये बोला है कि एनिमल्स के अंदर गॉड ने एक सुपर नेचुरल पावर दी है, ठीक। तो अब आपको उन्हीं सुपर नेचुरल पावर्स को बताना है कि हर एनिमल में जो अपनी सुपर नेचुरल पावर है वो क्या है। तो टास्क 1 है find out and write at least one amazing fact about each of the following creature. ये जो आपको नीचे क्रिएचर्स दिए गए हैं, हर एक क्रिएचर के बारे में कम से कम एक बात आपको लिखनी है, ठीक है। One has been done as a an example. पहला आपको एग्जाम्पल के तौर पे करके दिखा दिया गया है कि जैसे बीज, जो हनी बीज होती है, कैन रिमेंबर फैमिलियर फ्लावर्स, यानी वो जो फूल जिनसे रस उन्हें मिल सकता है, हम्म, उसको हमेशा ख्याल में रखती है। उन्हें हमेशा पता होता है कि ये वाला फूल रस देगा, इससे ही हमारा शहद बनेगा, दूसरे फू-, फूल जो है उनसे हमारा शहद नहीं बनेगा, ठीक है। तो इसी तरह से अब आपको वेल, आंट और कैट के बारे में लिखना है। तो चलिए एक एक करके तीनों के बारे में देखते हैं हम लोग। सबसे पहले लिख लेंगे the blue whale is the largest animal that ever lived and can grow to 90 और more feet and weight as much as 24 elephants. यानी एक ब्लू व्हेल जो है वो सबसे बड़ा जानवर है, ठीक है, और इसका जो वेट होता है वो कितना होता है, लगभग 24 हाथी जितना होता है, ठीक है। और इसके अलावा ये कम से कम 90 फीट तक की और उससे भी ज़्यादा बड़ी होती है, ठीक। तो ये फैक्ट हो गया आपका व्हेल के बारे में। चलिए अगला पढ़ते हैं। नेक्स्ट है आंट, ठीक है। तो अब क्या है, they are capable of lifting 20 to 100 times their own body weight and carry it everywhere और digs drugs it along ground to the colony. अब क्या बोलते हैं कि जो ये आंट आपको इतनी छोटी सी दिखती है ना, जो आपके, अ, नज़र में भी नहीं आती, जिसको हम पैर से दबा भी देते हैं कभी कभार, वो बोलते हैं जिस, जितना उसका वज़न है वो उससे 20 से लेके 100 गुना ज़्यादा तक की उठा सकती है, ठीक है, और कैरी करके यानी उठा के कहीं भी ले जा सकती है। तो सोचिए गॉड ने आंट में कितनी ताकत दी है, है ना। आपका वेट कितना है, 25 केजी है या 30 केजी है, तो क्या आप लोग 25 या 30 या अगर आपका वेट 40 केजी भी है तो क्या आप 40 केजी उठा पाते हैं? नहीं उठा पाते हैं, है ना। लेकिन आंट अपने वज़न से 10 गुना ज़्यादा, यानी अगर वो 10 ग्राम की है तो वो 100 ग्राम।
हज़ार ग्राम है ना, नहीं सौ ग्राम, सौ ग्राम आसानी से उठा सकती है। यानी अब सोचिए वो खुद दस ग्राम की है और सौ ग्राम उठा रही है, समझ रहे हैं? तो सोचिए कितनी ताकतवर है ये। चलिए अगला पढ़ते हैं हम लोग कैट के बारे में। अब देखिए यहाँ क्या लिखा है, the hearing of a average cat is at least five time keener that than that of a human adult. यानी एक बिल्ली जो है ना वो एक आदमी से, जो एक जवान आदमी है उससे कम से कम पाँच गुना तेज़ सुन सकती है। यानी अगर कोई ज़रा सा इतनी सी भी आवाज़ होगी जो हमें सुनाई तक नहीं देगी, वो बिल्ली के कान में गूंज जाएगी। आ रही समझ में बात? अगर आपने एंटरटेनमेंट मूवी है, कौन सी एक मूवी वो अगर देखी हो तो उसमें वो डॉग इसी वजह से काट लेता है। क्यों? क्योंकि उसमें ना वो म्यूज़िक जो चलता है वो उसको प्रॉब्लम देता है, जिसकी वजह से वो पागल होने लगता है और वो उसे काट लेता है। ये शायद एंटरटेनमेंट मूवी का शॉट है या फिर शायद जो नाटक आता था ना अदालत करके उसका शॉट है, अब मुझे ध्यान नहीं आ रहा, लेकिन उसमें ये चीज़ दिखाई गई है, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि जो एनिमल्स होते हैं मोस्टली उनकी हेयरिंग पावर यानी सुनने की जो ताकत है वो बहुत ज़्यादा होती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ सेकंड लिखा है task B, let's read the last last part of this lesson. या आप लास्ट पार्ट पढ़ लें इस लेसन का, and answer the questions that follow, यानी वो क्वेश्चंस जो आपको नीचे दिए गए हैं उनको आपको आंसर देना है। ये पेज नंबर ट्वेंटी एंड थर्टी है, हनी ड्यू का पार्ट थ्री है। अब क्या लिखा है, अलोंग इंडियाज कोल्डोर्स कॉस्ट, यानी कि कोस्टल किसे बोलते हैं, कोस्टल होता है एक समंदर का किनारा, ठीक है, उसके ऊपर बसा हुआ शहर। Where thousand of people perished, buffalo, goat and dogs were found unharmed. The Yala National Park in Sri Lanka is home to a variety of animals including elephants, leopards and 130 species of birds. 60 visitors were washed, washed away from the Pantgala beach inside the park, but no animal carcasses were found except for two water buffaloes about an hour before the tsunami hits. People at Yala National Park had observed three animal, three elephants running away from the Pantgala beach. यानी अब देखिए यहाँ क्या बोल रहे हैं कि ये बात आपकी तब की है जब ये बात हो रही है आपकी श्रीलंका की, ठीक है, श्रीलंका की कहाँ की, याला नेशनल पार्क की, ठीक। देखिए ये सब जब भी सुनामी आती है वो हमेशा समुद्र के किनारे आती है। अब यहाँ पे बहुत सारे जो आपके भैंस हैं, है ना, गाय, ओ सॉरी बकरी, कुत्ते, ये सब चीज़ें वहाँ थी। इसके अलावा 130 जातियाँ थी बर्ड की, ठीक है, बर्ड की 130 प्रजातियाँ थी, ये सब चीज़ें थी। जब वहाँ पे बाढ़ आई, सुनामी आई सॉरी तो क्या हुआ कि कोई भी एनिमल्स के मरने की इतनी खबर नहीं आई जितनी खबर आई किसके मरने की, इंसानों के मरने की, ठीक है। क्यों? क्योंकि जो एनिमल्स होते हैं उन्हें पहले से ही कोई भी आपदा आने वाली होती है, कोई भी डिज़ास्टर आने वाला होता है, उनको पहले से ही उसके बारे में पता चल जाता है, ठीक है। और जो लोग बचे थे उन्होंने ये बात बताई भी थी कि जो एलिफेंट थे वहाँ नेशनल पार्क में तीन एलिफेंट थे, वो इधर से उधर भागने लगे थे। क्यों? क्योंकि उन्हें इस चीज़ का पहले से आभास हो गया था। इसके अलावा क्या लिखते हैं, और श्रीलंका लंकन जेंटलमैन, एक आदमी जो श्रीलंका में रहता था, who lived on the coastal near Galle said his, अब वो जो कोस्टल एरिया के बराबर में रहता था उसने कहा कि his two dogs would not go for daily their daily run on the beach, यानी वो जो उसके दो पालतू कुत्ते थे वो उस दिन बीच पे जो जैसे वॉक कराने के लिए ले जाते हैं ना डॉग को, तो कहना वो उस दिन डॉग जो है उसके वो शाम में बीच पे रन करने के लिए, वॉक करने के लिए नहीं गए। क्यों नहीं गए? अब वो उसके बाद बताता है कि देखिए they are usually excited to go on this outing, यानी वो लोग जो है यानी उसके जो दोनों कुत्ते थे वो जर्नली बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होते थे घूमने जाने के लिए, लेकिन आज वो दोनों कुत्ते नहीं जा रहे थे। क्यों? क्योंकि मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ उनके सुनने की क्षमता बहुत ज़्यादा होती है और उन्हें पहले से ही आभास हो जाता है। He said, उसने कहा, but on that day they are refuse to go, यानी उन्होंने आज यानी उनके जो कुत्ते हैं उन्होंने आज जाने से इनकार कर दिया कि नहीं जाएंगे हम। And most probably save his life, और उन्हीं कुत्तों ने इसलिए मना किया होगा कि शायद वो अपनी और अपने मालिक की जान बचाना चाह रहे थे, क्योंकि अगर वो बाहर जाते तो मुश्किल ही था कि वो बच पाते, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ आपका फर्स्ट, सेकंड और थर्ड, इन तीनों का आंसर मैं एक साथ दिखाऊंगी। पहले में स्पेस दिया गया है, इसका लिखा है park is a begin discussed in the above passage, it is in Sri Lanka, यानी ऊपर कौन से पार्क की बात की गई है जिस जो श्रीलंका में है, तो अब आपको पता है याला नेशनल पार्क की बात की गई है, ठीक है। तो इसका आंसर याला नेशनल पार्क आएगा आंसर वन का। अभी मैं दिखाऊंगी। सेकंड क्या है, sixty dash got washed away from the Pantagana beach, ठीक है। तो इसमें क्या आ जाएगा, सिक्सटी के साथ आ जाएगा आपके विजिटर, ठीक है। नेक्स्ट है आपका in Galle the dogs refuse to go to the beach with their master because, अब डॉग जो है वो उन बीच पे क्यों नहीं जा रहा था, तो इसका आंसर बी सही होगा, they could see sense and approach disaster, ठीक है। यानी जो उसके सेंस हैं उन्होंने उसे बता दिया था कि कोई डिजास्टर यानी कि कोई आपदा आने वाली है, कोई परेशानी आने वाली है। चलिए तो अब इन तीनों का आंसर देख लेते हैं हम। जैसा कि मैंने बताया पहले का होगा याला नेशनल पार्क, दूसरे का होगा विजिटर्स और तीसरे का ऑप्शन बी is right है, तो इसलिए मैंने उसको लिख दिया, ठीक है। तो आप इस तरह से यहाँ से देख लेंगे। चलिए फोर्थ क्वेश्चन पढ़ते हैं अब हम लोग।
क्वेश्चन फोर जो है लिखा अ न्यूज़पेपर रिपोर्टर अब एक न्यूज़पेपर की रिपोर्टर जो है विजिटेड वो गई कहाँ? याला नेशनल पार्क गई आफ्टर सुनामी सुनामी के बाद। Help him complete his report अब उनको जो उन्होंने रिपोर्ट बनाई है उसकी रिपोर्ट को मदद करिए भरने में। तो क्या लिखा है? Number of species of birds यानी कितनी बर्ड्स की स्पीसीज थी वहाँ पे। Number of visitor washed away from the Payalkana beach यानी उस बीच पे कितने विजिटर गए थे। या number of animal carcasses found in the Yala National Park. तो चलिए इन सारे आंसर्स को देख लेते हैं एक बार, फिर worksheet को ख़त्म करते हैं। देखिए पहले का जो आपका आंसर है नंबर ऑफ बीच तो आप लिख देंगे, बर्ड्स तो आप लिख देंगे 130 स्पीसीज। दूसरा जो था कि कितने विजिटर गए थे तो आप लिख देंगे 60 विजिटर्स, ठीक है। इसके बाद थर्ड जो है आपका कि कितने जानवरों का मतलब मरने का केस सामने आया, तो बस आप लिख देंगे expected for two water buffaloes, बस दो पानी वाले बफेलोज जो है उनका आया था, इसके अलावा और किसी का नहीं आया था। तो इस तरह से आप ये वाले फिलअप्स भी पूरे कर लेंगे आज की worksheet में। बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे Channel को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ मेरे Channel को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.